हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आज जो वीडियो मैं लेकर आई हूँ बहुत ही प्रैक्टिकल है और इंटरेस्टिंग वीडियो है। अक्सर हम हमेशा कोशिश करते हैं कि नए नए कपड़े पहने, लेकिन यदि वो कपड़े अच्छे से धुले हुए नहीं हैं तो फिर फ़ायदा नहीं है। और यदि आपने अच्छे से धो भी लिए, सुखा भी दिए, प्रेस भी कर दिए, पर अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज नहीं है तो फिर हमारी सारी मेहनत बेकार हो जाती है। और आज जो वीडियो लेकर आई हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग है, प्रैक्टिकल है। अपनी cupboard को हम किस तरीके से ऑर्गेनाइज करें और ऑर्गेनाइज के ऊपर बात आई है। अक्सर हम ऐसे ऑर्गेनाइजर परचेज कर लेते हैं ऑनलाइन या किसी की पसंद आई, किसी को पसंद आई कोई चीज़ और हमने परचेज कर ली, पर उसका फ़ायदा है हमारे घर में या नहीं ये बाद में हमें पता चलता है, वो चीज़ वहाँ पे फिट हो रही है या नहीं। ये देखिए, ये ऑर्गेनाइजर मैंने आज ही खरीदा था अपनी इसी cupboard के हिसाब से, पर मुझे यहाँ पे एक वर्टिकल पूरा स्पेस चाहिए था जो मेरे हिसाब से पूरा अभी सेट है। सो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि मैं अपने कपड़ों को कैसे वॉश करती हूँ। अक्सर जब हम कपड़ों को ख़रीदा करते हैं तो उनके पीछे एक टैग लगा रहता है कि कौन सा कपड़ा ड्राई क्लीन के लिए है या आप घर में धो सकते हैं। आप यदि कपड़ों पे कोई भी दाग आ गया है तो आप ऐसा Surf यूज़ कीजिए जिससे कि दाग निकल जाए। पर कुछ कपड़े ऐसे होते हैं कि जिनको आप हाथ से ही धोएं, नहीं तो उनके कुछ ना कुछ उस, उस कपड़े में खराबी हो जाती है। अगर आपने पर्दे मशीन में डाल दिए हैं तो अक्सर इनके रिंग निकल जाते हैं और जो जालीदार कपड़ा होता है वो भी फट जाता है। तो कुछ कपड़ों को यदि आप हाथ से धोते हैं तो वो लॉन्ग लास्टिंग होते हैं, काफ़ी लंबे समय तक आपका साथ देते हैं। और कपड़ों में चमक लाने के लिए आप वैनिश Surf का यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल भी दाग धब्बा नहीं रहेगा। और कपड़ों को आप धूप में सुखाएंगे तो कोई भी दाग धब्बा भी नहीं रहेगा, उल्टा कपड़ों में से एक बहुत अच्छी खुशबू आती है और बैक्टीरिया फ्री हो जाते हैं हमारे कपड़े धूप में डालने से। और बरसात के दिनों में तो आपको ये बातें बिल्कुल ध्यान रखनी चाहिए कि हमें अपने कपड़ों को जैसे ही सूख जाएं, जैसे ही आप तार पर से उतार कर लेकर आएं, तुरंत उन्हें फोल्ड करने की हैबिट शामिल कीजिए। और अक्सर हम कपड़ों को ऐसे ही फोल्ड कर देते हैं, पर आजकल नई नई टेक्निक आती हैं, टी शर्ट है या शर्ट है, इनको हम किस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं। और यदि हम शॉर्टकट मेथड अपनाते हैं तो अक्सर वो तह हमारी खुल जाती है। हर तरीके के कपड़े को फोल्ड करने से हमारे कपड़े जो होते हैं वो ठीक से अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज भी रहते हैं। और जिस दिन आप ये प्लान कर लें कि आज मुझे अपनी cupboard को सही से ऑर्गेनाइज करना है, उस दिन डीक्लैटरिंग ज़रूर करें।
अक्सर हम यही करते हैं कि कपड़ों को फोल्ड करते रहते हैं और जो पुराने कपड़े हैं पहने नहीं जाते या निशान आ जाते हैं। ये देखिए, ये एक टी शर्ट थी, इस पे काफ़ी सारे निशान हो गए। जैसे कि बच्चों ने सिर में मेहंदी लगाई तो मेहंदी का निशान आ गया, या हमारा कोई कपड़ा होता है वो फट जाता है तो हम ऐसे ही सोचते रहते हैं कि नहीं अभी तो चल रहा है, अभी चल रहा है, पर ये एक अच्छी हैबिट नहीं है। कोशिश कीजिए कि आप जो फट गए हैं कपड़े, बेकार हो चुके हैं, छोटे हो चुके हैं, उन्हें तुरंत के तुरंत अपनी cupboard से बाहर कीजिए। और कुछ कपड़ों के मामले में यदि आप कपड़ों की छोटी तह करते हैं, रोलिंग तह करते हैं, इस तरीके से हमारी cupboard में कम स्पेस लगता है। अक्सर हमारे घर में बच्चों की हाफ पैंट होती है और वो काफ़ी मोटे कपड़े में होती है, काफ़ी मोटा फैब्रिक होता है और अक्सर हम उन्हें ऐसे ही फोल्ड करके रख देते हैं और जब बच्चों ने अपने कपड़े निकाले तो उनकी तह भी खुल जाती है। यदि आप इस ट्रिक की हेल्प से अपने बच्चों के कपड़ों को फोल्ड करते हैं तो अगर कपड़ा गिर भी जाए तो उसकी तह नहीं खुलेगी। इसी तरीके से जीन्स को फोल्ड करने के मैं यहाँ पे दो मेथड आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। एक तो बिल्कुल सिंपल सा मेथड है कि फोल्ड करके लेके आओ जीन्स को और जो टांगों वाला हिस्सा है उसमें जो पाँव के पास वाला हिस्सा है उसकी तरफ को एक नीचे जो लेयर होती है अंदर से पैंट का पूरा हिस्सा डाल दीजिए तो आपकी तह बिल्कुल नहीं खुलेगी। दूसरा मेथड है ये, एक टांग को आप क्रॉस में लेके जाइए और फिर से फोल्ड कीजिए। डबल फोल्ड करने के बाद फोल्ड करते रहिए और टांग का नीचे वाला हिस्सा उसे जो अंदर की तरफ को थोड़ा सा दबा दीजिए। इस तरीके से भी जीन्स आपकी ऊपर से नीचे दो तीन बार भी गिर जाए पर उसकी फोल्डिंग तह नहीं खुलेगी। कुछ कपड़ों को आजकल नई नई टेक्निक की हेल्प से आप सीख सकते हैं कि कैसे फोल्ड किया जाए। इसी तरीके से घर में हमारे काफ़ी सारे कुर्ते होते हैं जो ऊपर की तरफ से छोटे होते हैं और नीचे काफ़ी चौड़े हो जाते हैं, तो उसे भी फोल्ड करने की एक टेक्निक होती है जो अभी आप लोगों के सामने मैं क्लिप में शेयर कर रही हूँ। बच्चों के लोअर भी फोल्ड करके रखे जाते हैं, जिसको मैं अक्सर रोलिंग शेप में रखती हूँ क्योंकि मेरी cupboard में इस इतना ही स्पेस है। और ये bedsheet है, मेरे घर की bedsheet का जो फैब्रिक है बहुत ही सॉफ्ट है, प्योर कॉटन है, इसमें बिल्कुल भी रोया नहीं हो सकता है क्योंकि मैं बिल्कुल खादी आश्रम वालों का जो प्योर कॉटन की bedsheet होती है उस फैब्रिक को मैं यूज़ किया करती हूँ। और कुछ फैब्रिक वाली ऐसी bedsheet होती हैं जो बहुत ही लाइट वेट होती हैं, पर वो अक्सर बेड पर लगाने के बाद उनका मतलब वो बेड से उखड़ जाती हैं। बच्चे जैसे ही बैठे उसमें बहुत सारी रिंकल आ जाती हैं। पर यदि आप हैवी मटेरियल की bedsheet use करते हैं तो आप कितना भी bedsheet को यूज़ करें, बच्चे खेलें, कुछ भी काम करें, आपकी bedsheet बिल्कुल नहीं ख़राब होने की। अक्सर हम लोगों के के घरों में काफ़ी सारे टावल होते हैं। गेस्ट के नाम के टावल अलग से हम रखते हैं और घर के हर मेंबर के टावल भी अलग होते हैं। तो टावल को अक्सर आप फोल्ड करके ही रखिए और गेस्ट जब आपके घर में आए, इस तरीके का जब फोल्डिंग ट्रिक आप लोग उनके सामने रखेंगे तो गेस्ट के माइंड में भी थोड़ा सा अट्रैक्टिव रहता है कि हाँ, सामने वाले ने कितनी अच्छे तरीके से टावल फोल्ड करके रखे हुए हैं। और गेस्ट के नाम के अक्सर आप टावल वाइट यूज़ कीजिए, क्योंकि वाइट फैब्रिक जो होता है वो इतना दिल को शांति देने वाला फैब्रिक होता है, कलर भी मतलब बहुत ही लाजवाब कलर होता है। इसी तरीके से भाई आपके घर में ज़रूरी नहीं है हमेशा बड़े ही आदमी आए, कभी-कभी बच्चे भी आ जाते हैं। तो बच्चों के नाम का जो टावल होता है वो इस तरीके से जिसपे बच्चों के कार्टून्स की पिक्चर बनी हो, इस तरीके का टावल यूज़ कीजिए। और हमारे घर में काफ़ी सारी शर्ट भी होती हैं, सिंपल सा एक मेथड होता है शर्ट को फोल्ड करने का, जो अक्सर आप लोग देख भी रहे होंगे कि हमने अपनी नानी दादी के मतलब उनसे सीखा है कि अक्सर शर्ट को इस तरीके से फोल्ड किया जाता है। पर एक दूसरी टेक्निक भी है जो अभी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। दोनों बाजुओं को आपस में आमने सामने ले आइए और फिर फोल्ड बनाइए। ये बहुत ही इजीली ट्रिक है, कुछ सेकंडों में आपकी शर्ट फोल्ड हो जाती है। ये टेक्निक यदि आपको अच्छी लगी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और अक्सर हमारी अलमारी बहुत ज़्यादा फैल जाती है, पंद्रह बीस दिन में तो अक्सर हमें इसको दोबारा से ऑर्गेनाइज करना ही पड़ता है। इसके लिए आप पूरे cupboard को पहले फ्रेंड्स खाली कर लीजिए और लाइनिंग का हमेशा ध्यान रखिए। जैसे ही आप cupboard को बिल्कुल साफ कर लें, दूसरा कपड़ा चेंज कीजिए, अखबार लगाइए, न्यूज़पेपर लगाइए, कोई आपके पास प्ले, टेबल पे प्ले, प्लेट मैट होता है उसको यूज़ कर सकते हैं, किसी कपड़े को भी बिछा सकते हैं। और एक सेक्शन आपको हमेशा अपने bedsheet का अलग से बनाना है। इसी cupboard में देखिए, आज मैं आप लोगों के साथ जो बात शेयर कर रही हूँ, इसी cupboard में मैं अपनी bedsheet को भी रखती हूँ, कर्टन्स को भी रखती हूँ, टावल भी हैं और डेली बेस पे जो कपड़े मैं यूज़ किया करती हूँ वो भी इसी अलमारी में रखा करती हूँ। और अक्सर जब हम bedsheet को फोल्ड करते हैं तो पिलो कवर इधर उधर हो जाते हैं, तो आप कोशिश कीजिए पिलो कवर को bedsheet के अंदर फोल्ड करके रख दीजिए। अगर ऐसा नहीं है तो bedsheet को पिलो कवर के अंदर डाल दीजिए। तो एक पिलो कवर तो आपका bedsheet के अंदर चला गया, एक पिलो कवर के अंदर आपने पूरी bedsheet डाल दी है। तो अक्सर जब भी आप यूज करेंगे तो पिलो कवर और bedsheet दोनों आपके सामने होंगे।
और मैं कई दिनों से सोच रही थी कि कोई ऐसी वीडियो आप लोगों के सामने प्रेजेंट करूँ कि पूरी cupboard में देखिए, घर के जितने भी मेंबर हैं उनके कपड़े भी आ जाएँ, आपके गेस्ट के जो टावल होते हैं वो भी आ जाएँ, bedsheet भी आ जाए। लिनन cupboard पर आधारित है आज की वीडियो। लिनन cupboard का मतलब क्या है? तो लिनन cupboard के अंदर आपके टावल हैं, bedsheet हैं, छोटे छोटे से ब्लैंकेट होते हैं, लाइट वेट वाली क्विल्टेड bedsheet होती हैं, आप उनको जो यूज़ करते हैं, जैसे कि हल्की हल्की सर्दी स्टार्ट हो जाएगी, बारिश चल रही है, इसमें जो आप कपड़ा दिन में रात में ओढ़ते हैं वो सब कपड़े कहाँ रखेंगे? ये तो नहीं है कि आपने हमेशा बेड खोला और बेड के अंदर रखे। जो एक सामने cupboard होती है आप अक्सर उसे ही यूज़ करते हैं। तो बात करते हैं कुछ ऑर्गेनाइजर कि मैंने जो कुछ ऑर्गेनाइजर परचेज करे हैं ये बहुत पहले से मेरे पास हैं और अक्सर मैं ऐसे सेक्शन में डिवाइड करके रखती हूँ कपड़ों को ताकि घर के हर मेंबर के सभी के कपड़े, यहाँ तक कि छोटे से छोटे कपड़ों की जिसको भी जरूरत पड़ती है वो सब सेपरेट सेपरेट मिले, किसी के कपड़े किसी की लाइन में मिक्स ना हो। और ज़्यादातर आपके घर में जो छोटे बच्चे होते हैं वो ये गलती करते हैं, कपड़ों को नीचे से खींच लेना और ऊपर से सारे कपड़े बिखर जाते हैं। तो अक्सर उस फैमिली मेंबर के कपड़ों को आप बिल्कुल सबसे ऊपर और सामने वाले एरिए में रखिए ताकि आपको अगर पूरे दिन में पाँच मिनट भी मिले तो आप उस cupboard को सही से ऑर्गेनाइज कर सकें। और अभी कुछ समय पहले मैंने एक वर्ड बोला था लिनन क्लोजेस्ट, तो इसका मतलब क्या है? अभी मैंने ये बताया था कि जो आपकी cupboard होती है अक्सर आप उसमें सिर्फ अपने कपड़े रखते हैं, लेकिन हमारी पूरी cupboard में कुछ ऐसा स्पेस भी होता है जैसे हम उसमें bedsheet भी रख सकते हैं। जो हमारे पास फालतू एक पेयर में दो पेयर में पर्दे होते हैं इनको भी हम उसी अलमारी में थोड़ी सी जगह दे। पिलो कवर होते हैं, कुशन कवर होते हैं, सबको मतलब पार्टीशन में बांध के रखिए कि किसी को अपने कपड़े निकालने हो या bedsheet चेंज करनी हो तो आराम से निकाल सकें। और रोलिंग वाली ट्रिक हमेशा कामयाब होती है क्योंकि ये स्पेस को कम कंज्यूम करती है। और फ्रेंड्स अब करते हैं अपनी वीडियो का लास्ट, क्योंकि काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी। अगर वीडियो में आपको कुछ भी पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए और प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच टाइम दीजिए, सपोर्ट कीजिए। सो टेक केयर फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे।